अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर लीना अमजद है। जैसे कि आप जा, सब जानते हैं कि हमने वुमेन हेल्थ पे एक वीडियो सीरीज़ स्टार्ट की हुई है। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाजिर हुई हूँ। आज की वीडियो का टॉपिक है vaginal discharge, जिसको हम सिंपल ज़बान में या लेमैन टर्म में likoria कहते हैं। likoria kya hai? सबसे पहले ये जानने की बहुत ज़रूरत है हर फीमेल को कि एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल डिस्चार्ज क्या है और एक पैथोलॉजिकल डिस्चार्ज क्या है। देखिए, likoria हर फीमेल को होता है, vaginal discharge हर फीमेल को होता है। अब एक नॉर्मल डिस्चार्ज को एबनॉर्मल कह देना कि ये एबनॉर्मल है, बहुत ज़्यादा हो रहा है और रतूबतें आई जा रही हैं, इचिंग है और पेट के निचले हिस्से में दर्द है, ये एक एबनॉर्मल डिस्चार्ज की निशानी है। नॉर्मल हमारे जिस्म से आ, क्या नाम लेते हैं, जो हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, उसका जो एक लोअर पार्ट है that is vagina. वहाँ से जो सिक्रीशंस निकल रही हैं, वहाँ पे जो ग्लैंड्स हैं, जो हमारे सर्विक्स में ग्लैंड्स हैं, जो सिक्रीशंस हैं जो बाहर आती हैं, तो that is discharge. अब हर फीमेल का ये कंसर्न है कि that is abnormal, कि ये कोई बीमारी है, कोई मसला है, हमें बहुत ज़्यादा likoria होता है, हम बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं इससे। तो इस चीज़ को देखने की ज़रूरत है, नॉर्मल प्रॉपर उनको गाइड करने की ज़रूरत है कि इसमें क्या चीज़ नॉर्मल है, क्या चीज़ एबनॉर्मल है। अगर एक डिस्चार्ज जिसमें ना तो फीमेल को साथ में ख़ारिश है, ना उसके पेट में दर्द होता है, ना उसको बुखार है और ना ही उस डिस्चार्ज का कलर चेंज है। नॉर्मल डिस्चार्ज जो है वो सफ़ेद रंग का होगा, अगर उसका रंग लाल नहीं है, ग्रीन नहीं है, पिंक नहीं है या उसमें पस नहीं है तो वो नॉर्मल है। अगर एक फ़ीमेल आपके पास आती है और बताती हैं कि उसको डिस्चार्ज है, उसको likoria है, उसके साथ वो बताती है कि मुझे हल्का फुल्का बुखार भी होता है, पेट के निचले हिस्से में बहुत दर्द है, पेशाब करते हुए भी दर्द होता है और कमर में भी दर्द है। उसके अलावा जब हम मज़ीद उससे पूछते हैं कि आपके डिस्चार्ज का रंग या likoria का रंग कैसा है, तो वो बताती हैं कि उसमें पस है या वो बहुत ज़्यादा थिक है या वो सफ़ेद रंग का है, दही की तरह का गाढ़ा थिक हमारा डिस्चार्ज है, तो ये डिस्चार्ज एबनॉर्मल है। एबनॉर्मल डिस्चार्ज को ट्रीट करने की ज़रूरत होती है। नॉर्मल डिस्चार्ज को अगर हम ट्रीट करते हैं, हम उसमें एंटीबायोटिक देते हैं, तो वो मज़ीद नुकसानदेह है फ़ीमेल के लिए, क्योंकि एंटीबायोटिक देने से जो नॉर्मल बैक्टीरिया होते हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं और फिर डिस्चार्ज जो है मज़ीद ख़राबी की तरफ चला जाता है। तो अब एबनॉर्मल डिस्चार्ज की मैंने आपको निशानियाँ कुछ बताई हैं कि उसमें बुखार भी होगा, पेट के निचले हिस्से में दर्द भी होगा, उसकी रंगत भी तब्दील होगी और पेशेंट को उसके साथ नीचे वाले हिस्से में ख़ारिश भी होगी। इसके लिए आपके ये एडवाइस है कि आप फ़ौरन अपनी गायनाकोलॉजिस्ट को चेक करवाएं, वो आपका मुआयना करेंगी निचले हिस्से का, ठीक है। उसके लिए हमारे पास कुछ आलात होते हैं जिनको स्पेकुलम बोलते हैं, हम स्पेकुलम की मदद से अंदर वाले सारे रिश्ते का मुआयना करते हैं। उसके अलावा अल्ट्रासाउंड की अगर ज़रूरत है तो अल्ट्रासाउंड भी कराना पड़ता है। कुछ ब्लड टेस्ट हैं, बेस लाइन, सीबीसी वगैरह, वो भी ज़रूरी हैं। रिप्रोडक्टिव ट्रैक में रखने के लिए भी कुछ मेडिसिन्स होती हैं, वजाइना में रखने के लिए कुछ मेडिसिन्स गोलियाँ होती हैं, वो भी देते हैं।
तो सेवन टू फोर्टीन डेज़ या कुछ वीक्स के ट्रीटमेंट से ये बिल्कुल ठीक हो जाता है। अगर ये ज़्यादा प्रोलॉन्ग कर जाए, फ़ीमेल इसको निगलेक्ट करती रहे, इसकी तरफ ध्यान ना दे, तो ये आहिस्ता आहिस्ता अंडादानी, बच्चादानी और ट्यूबों को भी अफेक्ट करता है, जो फिर पीआईडी यानी कि पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ की सूरत इख्तियार कर लेता है। इसका ज़्यादा नुकसान है, एक फ़ीमेल जब शा, शादी करती है, शादी के बाद इसके ज़्यादा नुकसान हैं, ट्यूब जो है वो ब्लॉकेज हो जाती है, फिर प्रेगनेंसी में इशू होता है, फिर उनका ये कंसर्न होता है कि हम आ, हमारे घर में बच्चा नहीं हो रहा, ये सारी कंसर्न के साथ वो आती हैं। अगर हम उनकी हिस्ट्री लें, प्रॉपर लें, तो हमें पता चलता है कि एक डिस्चार्ज से ये हिस्ट्री स्टार्ट हुई थी, जिसको निगलेक्ट किया गया, जिसकी तरफ तवज्जो नहीं दी गई, और वो आहिस्ता आहिस्ता पूरे उसने सिस्टम को इन्वॉल्व कर लिया है। तो मेरी इस वीडियो से आप तक ये मैसेज पहुंचाना मैं चाह रही हूँ कि इस डिस्चार्ज को आप आ, बिल्कुल हल्का ना लें। अगर आपको साथ इस सारे सिम्टम्स हैं कि ख़ारिश होती है, दर्द है, बुखार है और बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज है कि आपके कपड़े ख़राब हो जाते हैं और आप बहुत ज़्यादा आप जो अपनी डेली एक्टिविटीज़ हैं वो आपकी अफेक्ट हो रही हैं, आप नहीं कर पाती हैं उनको, तो उसके लिए आप फ़ौरन गायनाकोलॉजिस्ट को दिखाएं। किसी भी मेडिकल स्टोर पे जाकर कोई दवाई मत लें, क्योंकि ये दवाई जो है वो मज़ीद आपको फ़ायदे की बजाय नुकसान दे सकती है। इसी तरह की आप हमारी वीडियो से फ़ायदा हासिल करने के लिए हमारे CMHK पेज को सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह हम अगली दफ़ा फिर एक अच्छे और मुफीद मौजू के साथ आपके साथ हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।